कवियों के कवि कहे जाने वाले शमशेर बहादुर सिंह का जन्म 3 जनवरी 1911 को देहरादून में हुआ। उनकी शिक्षा दीक्षा मुख्यतः देहरादून और इलाहाबाद से हुई। शमशेर केवल रचनाकार ही नहीं हैं, बल्कि वे एक सफल चित्रकार भी रहे हैं। कला प्रशिक्षण उन्होंने प्रसिद्ध चित्रकार उकील बंधुओं से लिया। कवि, कलाकार और पत्रकार रहे शमशेर का जीवन और कृतित्व कलाओं के बीच की दूरी को ही नहीं पाटता है, बल्कि भाषाओं की दूरी को भी कम करता है। हिंदी और उर्दू को दोआब मानने वाले शमशेर एक सफल गद्यकार भी रहे हैं। यह शमशेर का शताब्दी वर्ष है और शताब्दी वर्ष के उपलक्ष्य में शमशेर के साहित्यिक अवदान और उनके रचनाकार व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की जा रही है, परंतु उनके चित्रकार रूप की चर्चा प्राय कम ही हुई है। आज हम अपने दर्शकों को चित्रकार शमशेर और उनकी विशिष्ट चित्रकला शैली से परिचित कराना चाहते हैं। डॉक्टर रमन सिन्हा जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के भारतीय भाषा केंद्र में पढ़ाते हैं। संगीत, कला, फिल्म और चित्रकला में आपकी गहरी रुचि है। चित्रकार शमशेर पर अभी हाल ही में उनकी एक पुस्तिका प्रकाशित हुई है और वे शमशेर बहादुर सिंह पर एक नई पुस्तक भी लिख रहे हैं। सबसे पहले तो हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह के चित्र प्राय कम उपलब्ध होते हैं, आपको उनके चित्रों को देखने का मौका कब और कैसे मिला?
छियासी में, सन छियासी में मैं जब शमशेर जी पर पीएचडी का काम कर रहा था तो इसी सिलसिले में मैं उनसे मिलने के लिए सुरेंद्र नगर गया और मंशा ये थी कि मैं उनका एक इंटरव्यू लूँ और जो मेरे शोध का एक हिस्सा के रूप में सामने आए। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ आप सभी जानते हैं कि शमशेर जी डॉक्टर रंजना अरगड़े के साथ सुरेंद्र नगर में रहते थे। उस मकान में ही मैं ठहरा और वहाँ पर मैंने देखा कि उनके, उनकी जो पेंटिंग्स हैं वो वहाँ पर हैं और मुझे जिज्ञासा हुई कि मैं उन पेंटिंग्स को देखूँ और देखने पर मुझे और जिज्ञासा हुई कि अब तक तो हम लोग सिर्फ शमशेर के बारे में सुनते आए थे कि उन्होंने कुछ चित्रकला का भी प्रशिक्षण लिया है और चित्र भी उन्होंने बनाए हैं, लेकिन देखने का मौका किसी को नहीं मिला था। तो वो उष्णकटिबंधीय परिवेश में बिना किसी साज संभार के वे पेंटिंग की दुर्दशा दिखाई पड़ी। तो मैंने और रंजना जी ने मिल के बाज़ार से बहुत सारे कागज़ और माउंट करने के लिए कुछ कूट के तख्ते खरीद के लाया और हम लोगों ने उसको, दोनों ने मिल के उसको एक प्रकार से कह लीजिए कि माउंट किया। और फिर बात यह बढ़ी कि क्यों ना शमशेर जी के पेंटिंग से और लोगों का परिचय कराएँ और इसी सिलसिले में हुआ कि आप इस पर लिखें। तो मैंने कहा कि इस पर तो शीर्षक भी नहीं दिए हुए हैं। तो मैंने शमशेर जी से आग्रह किया कि आप कृपया इन पेंटिंग्स का, इन चित्र को आप शीर्षक दें जिससे कि मैं लेख में इसका ब्यौरा दे सकूँ। तो शमशेर जी ने मेरे आग्रह पर बड़े ही प्यार से उन्होंने उन सभी पेंटिंग्स पर शीर्षक दिए और फिर उस शीर्षक देने के बाद मैंने उस पर लेख लिखा और वो लेख उस समय सापेक्ष का जब विशेषांक आया, शमशेर विशेषांक, उसमें छपा और फिर आजकल में जब पंकज विष्ट संपादक थे तो उन्होंने उसका एक संक्षिप्त रूप भी प्रकाशित किया।
अच्छा, ये बताइए कि एक चित्रकार के रूप में शमशेर जी का क्या योगदान रहा है?
शमशेर जी, जैसा आप सभी जानते हैं कि सन 35 के आसपास वे इस अवस्था में नहीं थे कि वह निर्णय ले सकें कि वे जीवन में चित्रकार बनेंगे या कवि। वो सामने समस्या थी कि चित्रकला में भी उनकी गहरी दिलचस्पी थी और इसी सिलसिले में वो दिल्ली आए और दिल्ली में वकील बंधुओं के जो एक प्रकार से बंगाल स्कूल के जो प्रतिनिधि चित्रकार थे, शारदाचरण वकील और वरदाचरण वकील, ये दो बंधु थे, दो भाई थे। इन दोनों ने एक प्रकार से बंगाल स्कूल की ही मान्यताओं को फैलाने के लिए, प्रसारित करने के लिए दिल्ली में उन्होंने यह स्कूल खोला था। उस स्कूल में ही शमशेर आए और उन्होंने कहा कि मेरी स्थिति नहीं है कि मैं आपको फीस दे सकूँ, अगर आप मुझे सिखाना चाहते हैं, मेरी गहरी दिलचस्पी है, तो कृपया मेरा दाखिला ले लें। तो उन्होंने कहा कि अच्छा, तुम ये बना के दिखाओ रेखांकन। तो वो रेखांकन जो उन्होंने बनाया तो वकील साहब उसको देख के बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने कहा ठीक है, तुम मेरे स्कूल में दाखिला ले लो। और दाखिला लेने के बाद उन्होंने वहाँ पे बाज़ाब्ते प्रशिक्षण लिया। वो एक पेशेवर चित्रकार के तौर पर वो प्रतिष्ठित होना चाहते थे।
हम्म हम्म।
बाद में जीवन की स्थितियाँ कुछ ऐसी रहीं कि वे उसको आगे नहीं बढ़ा पाए, क्योंकि आप जानते हैं कि चित्रकला में माध्यम की बड़ी अहम भूमिका होती है।
हाँ हाँ।
उसमें कागज़, रंग और ये बहुत महँगा, आपके पास अगर कागज़ हो तो आप कविता तो लिख लेंगे, अगर आपके पास पेंसिल हो कविता लिख लेंगे, लेकिन चित्र के लिए रंग चाहिए।
उन्होंने किस तरह के चित्र बनाए या उनकी शैली क्या रही, उसमें क्या-क्या विविधता है, उसके बारे में भी जरा आप विस्तार से हमें बताएँ। और मैं चाहूँगी कि उनकी पेंटिंग्स अगर आपके पास हो तो उनको दिखाते हुए भी हमारे दर्शकों को जरा अवगत कराएँ आप।
उनके कई दौर हैं पेंटिंग्स के।
जी।
शुरुआती दौर जो है, जब वो वकील बंधुओं से प्रशिक्षण ले रहे थे तो वो बंगाल स्कूल से प्रभावित हैं। तो आरंभिक जो चित्र हैं वो आप देखेंगे कि वो बंगाल स्कूल से प्रभावित रहे हैं। जैसे ये जो तीन चित्र आप देख रहे हैं, जिसमें सबसे जो बाएँ तरफ है, बाईं तरफ जो चित्र है वह उसका शीर्षक है नाक नक्श, और बीच में जो चित्र है उसका शीर्षक है भक्कू, और जो सबसे अंतिम में है दाहिनी तरफ उसका श्रीमती सावित्री। ये बंगाल स्कूल से प्रभावित आपको दिखाई पड़ेगा। कई लोगों ने इसकी परिभाषा इस रूप में की है कि बंगाल कला भारतीय कला का प्रगीत है, लिरिक है। तो एक लिरिकल आप दिखा टेंडेंसी, एक प्रगीतात्मक प्रवृत्ति आपको बंगाल स्कूल की चित्रकला में दिखाई पड़ेगी। यह एक आश्चर्य का भी विषय हो सकता है कि शमशेर के एक भी चित्र पौराणिक विषयों पर नहीं है, जबकि बंगाल स्कूल के चित्र में पौराणिक विषय हावी हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
तो ये बंगाल स्कूल से उन्होंने वही ग्रहण किया जो मूलतः इनकी संवेदनशीलता के अनुकूल था, और शमशेर अपनी चित्रकला और कविता दोनों में ही आरंभ से ही प्रयोगवादी रहे हैं। विशेषकर आप पाएंगे कि शमशेर के अधिकांश चित्र का जो काल है, रचना काल है, वह आप पाएंगे कि वही काल है जिस काल में भारत में स्वच्छंदतावाद और यथार्थवाद के बीच संघर्ष चल रहा था। 1935 से लेके बावन तक का काल, इसी अवधि में शमशेर ने सर्वाधिक चित्र बनाए। और आप पाएंगे कि ये जो अवधि है, यह अवधि पूरे अखिल भारतीय स्तर पर, चाहे वो चित्रकला हो या साहित्य हो, सब में रोमांटिसिज्म और रियलिज्म के बीच में एक प्रकार का संघर्ष दिखाई पड़ता है, और वही संघर्ष शमशेर के चित्रों में भी दिखाई पड़ता है। यह आश्चर्य का विषय नहीं हो सकता कि बंगाल में जब जिसको पैक कहा गया, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप, प्रगतिशील कलाकार समूह, वे बंबई में रजा, आरा, हुसैन, बाकरे, इन लोगों ने मिलकर एक संगठन स्थापित किया जो बंगाल स्कूल की मान्यताओं के विरोध में जाता था।
हम्म। ऐसा कहा जाता है शमशेर ने रेखांकन ज़्यादा किया है और कई साहित्यकारों की मुखाकृतियां भी उन्होंने बनाई है। तो संक्षिप्त में हमें उनको, उनके जो नई चित्र शैली है उसके बारे में जरा आप बताएं।
जैसा मैं कह रहा था कि वो जो पूरा काल है, जब पैक का काल है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का काल है, उसी काल में शमशेर के यहाँ भी विक्षिप्त कवि और पागल कलाकार, ये जो दो चित्र आप सामने देख रहे हैं, ये उसी दौर में बनाए गए हैं।
हम्म। हम्म।
इन दोनों की मुखाकृति आप देखें, एक डर और एक अजीब सा आतंक और एक विक्षिप्तता का माहौल को शमशेर ने रेखाओं के सहारे से, चेहरे की लकीरों के सहारे से पकड़ने की कोशिश की है। और ये बंगाल स्कूल से बिल्कुल ही आपको अलग दिखाई पड़ता है। ये दोनों ही पागल कलाकार और विक्षिप्त कवि की एक समाजशास्त्रीय व्याख्या संभव है कि जब आप पाएँगे कि यथार्थवादी प्रवृत्तियाँ हावी हो रही थी और प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार उस मनोभावनाओं को, उस मनोवृत्ति को बंगाल स्कूल की शैली से पकड़ने में अपने को नाकाफी पा रहे थे, नाकाम हो रहे थे। उस नाकामी से उबरने के लिए एक अलग किस्म के मुहावरे की ज़रूरत थी और वही वक्त है जब शमशेर ने भी विक्षिप्त कवि और पागल कलाकार में उस संवेदना को एक दूसरे मुहावरे से पकड़ने की कोशिश की है। नीले और लाल रंगों के संकेंद्रण की वजह से इसमें एक अजीब से तनाव का एहसास ये पेंटिंग कराती हैं, जो उस वक्त, उस दौर के उस गीतिमयता जो बंगाली स्कूल की मुख्य प्रवृत्ति थी उसे उबरने की कोशिश थी। प्रभाववाद, प्रभाववादी चित्र इनके दो मुझे मिल पाए हैं। एक तो ये जो झूसी में गंगा के किनारे एक तथ्य फलक ए, और एक दूसरा आईने में शमशेर। इन चित्रों को देखिए कि इम्प्रेशनिस्ट जो कलाकार थे, मूलतः यह फ्रांस का एक कला आंदोलन था जिसमें उन्होंने यथार्थवाद को एक नया आयाम दिया। वो कहते थे कि आप अगर किसी व्यक्ति को देखते हैं तो उसका कोट का बटन अगर मुझे नहीं दिखाई पड़ता तब हम उसके बटन को चित्रित नहीं करेंगे। उसका एक आभासीय प्रतिबिंब ही हमारी चेतना पर अवतरित होता है। और प्रभाववादी कलाकार यह चाहते थे कि उस आभासीय प्रतिरूप को ही अपने चित्रकला में ले आएँ। शमशेर प्रयोग करने से नहीं हिचकते। पहले वो बंगाली स्कूल, फिर आपने देखा पागल कलाकार और विक्षिप्त कवि, और फिर झूसी में गंगा के किनारे एक तथ्य फलक जिसमें इम्प्रेशनिस्टिक कलाकार के तौर पर वो सामने आते हैं। फिर आगे चलकर वो एक्सप्रेशनिस्टिक जो पेंटिंग्स हैं उसको भी वो बरतते हैं। एक्सप्रेशनिज्म कला का एक ऐसा आंदोलन है जो यथार्थ को विरूपित करके अपने समय और अपनी संवेदना को पकड़ने की कोशिश करता है। वे यथार्थ का हूबहू माइमेसिस या इमिटेशन नहीं करते, अनुकरण नहीं करते, बल्कि चेहरे या माहौल को पूरे विकृत करके उस विकृति के माध्यम से यथार्थ को पकड़ना चाहते हैं। ये आप देखिए कभी व्यंजनावादी चित्र है, इसमें व्यक्ति के जो मुखाकृतियाँ हैं वो यथार्थवादी रूपांकन नहीं है, जिस तरह आदमी दिखता है वैसा नहीं, बल्कि इसमें कई स्तर पर ये देखिए, एक जैसे ये चित्र है एक्सप्रेशनिस्टिक अभिव्यंजनावादी, ये देखिए अभिव्यंजनावादी कलाकार जो समय और काल की अवधारणा है उसके कई डायमेंशंस को गड्ढमड कर देते थे।
हम्म हम्म।
और उस एक आप पिकासो के यहाँ देखिए कि चेहरे में दो नाक, तीन नाक दिखाई पड़ेंगे, यानी प्रोफाइल में नाक ऐसे दिख रहा है, किनारे से दूसरी तरफ आंख कई दिख रहे हैं, यानी एक ही व्यक्ति में कई डायमेंशंस को जक्स्टापोज कर दिया जाता है। उस टेक्निक को शमशेर भी बरतते हैं। इस चित्र में देखिए कि इन चित्रों में वो जो पूरा अभिव्यंजनावादी मुहावरा था, विशेषकर जर्मनी में यह स्थापित हुआ, उस मुहावरे को शमशेर बरतने की कोशिश करते हैं। इसी प्रकार शमशेर एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग अमूर्तता की ओर बहुत तेजी से बढ़ते हैं। जिस तरह अपने कविताओं में भी आपने बात की कि कविताओं में भी अमूर्तता की ओर बढ़ते हैं और वही अमूर्तता वे अपने चित्रों में भी।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा, ये बताइए कि कवि शमशेर और चित्रकार शमशेर में क्या कोई आप साम्य देखते हैं?
व्यक्ति तो वही है जो चित्र बना रहा है और कविताएं लिख रहा है, गद्य लिख रहा है, कई तरह की रचनाएं कर रहा है, तो उसकी संवेदनशीलता तो एक है।
हाँ।
इस मायने में आप कह सकते हैं कि दोनों में समानता है कि दोनों ही प्रयोगवादी हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, प्रयोग करते हैं। जैसा मैंने कहा कि बंगाल स्कूल से आरंभ करके वो रुकते नहीं, ठहरते नहीं, बल्कि वो निरंतर उसमें अपने कला माध्यम से और संवेदनशीलता से वे प्रयोग करते हैं। जिस तरह अपनी कविताओं में वो प्रयोग करते हैं, उसी प्रकार आप देखिए कि एक्सप्रेशनिस्टिक पेंटिंग्स के साथ ही साथ वे एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग बनाते हैं। अमूर्त चित्र जो हैं शमशेर के, वो मूलतः इस रूप में हैं कि जैसा कि यूरोप में यह कला विकसित हुआ, जब वे कलाकार ऐसा मानते थे कि जो यथार्थ का अनुकरण है वह अनुकरण यथार्थ का सिर्फ बाहरी जो परिवेश है उसको पकड़ता है, लेकिन जो उसका अंदरूनी प्रवेश है, जो उसकी भावदशा है, जो उसकी मनोदशा है, उस मनोदशा और भावदशा को वो नहीं पकड़ पाता। एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग की शुरुआत वहीं से हुई जब उस जटिल मनोवृत्ति को वो अभिव्यक्त करना चाहते थे। वे आंतरिक मनोवृत्ति को, सिर्फ कॉन्शियस को ही नहीं बल्कि अनकॉन्शियस और सब कॉन्शियस को जब वो पकड़ना चाहते थे, तब उन्होंने अमूर्त कला की राह पकड़ी।
कई बार ये जो चित्रकार रूप है शमशेर का, ऐसा कहा जाता है कि शमशेर का पहला प्यार चित्रकला रही, लेकिन मुक्तिबोध ने कहीं लिखा है कि उन्होंने जो है अपने चित्रकार को पदच्युत करके कवि को स्थापित किया। क्या आप इसे मानते हैं? उनकी कविताओं में क्या ऐसा नहीं दिखाई देता है?
मुक्तिबोध की बात एक हद तक ही सही है। आ, वो उन्होंने इस संदर्भ में बात कही है कि जो कवि भी बिंब का इस्तेमाल करता है, इमेज का इस्तेमाल करता है, और अगर आ, लेकिन उस इमेज का इस्तेमाल कवि एक अलग ढंग से करता है, क्योंकि शब्द के माध्यम से उसे बिंब का निर्माण करना है, जबकि चित्रकला में चित्र एक जो बिंब को पकड़ता है, बिंब की रचना करता है, वो रंग और रेखाओं के माध्यम से।
हाँ।
तो रंग और रेखाओं की भूमिका चूँकि अलग है और आप पाएँगे कि शब्द की भूमिका अलग है, शब्द आपकी इंद्रियों पर अलग ढंग से प्रभाव करता है और उसी प्रकार रंग और रेखाएँ आपकी इंद्रियों को अलग तरह से पकड़ती हैं। तो ये दृश्य और श्रव्य का भी मामला है।
हाँ।
तो दृश्य और श्रव्य आपकी इंद्रियों को अलग ढंग से पकड़ती हैं। शमशेर के यहाँ दिखाई पड़ता है कि जो उनकी एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग है, जो अमूर्त चित्र हैं, वो चित्र एक भाव दशा को रेखांकित करती हैं, एक मन स्थिति की ओर संकेत करती हैं। वो किसी ऐसे जैसे कि ये है, इसमें इस संसार में, इस ब्रह्मांड में दिखाई पड़ने वाले किसी भी यथार्थ का या प्रतिरूपात्मक चित्रण नहीं है। न तो इसका वो रिप्रेजेंटेशन है और न ही उसका रेखांकन है। यह एक अलग सृष्टि है। अलग सृष्टि इस रूप में कि वह रंग और रेखाओं से एक ऐसा स्पेस उभरता दिखाई पड़ता है जो मनुष्य के एक खास दशा को, इस ब्रह्मांड में होने के एक खास अनुभूति को रेखांकित करता है, एक खास अनुभूति को पकड़ता है। अब दूसरे भी चित्रों में देखिए, इस चित्र इस चित्र का शमशेर ने शीर्षक दिया है श्रोता और दर्शक। और दूसरा जो चित्र है यह है शकुंतला के परिलोक में। अब आप देखें कि इन दोनों चित्रों में न तो शकुंतला का परिलोक का कोई बाह्य रेखांकन आपको दिखाई पड़ेगा और न ही आपको श्रोता और दर्शक नहीं दिखाई पड़ रहे हैं। लेकिन श्रोता और दर्शक की स्थिति को शमशेर इन रंगों और रेखाओं से उस मनोदशा को, उस इंप्रेशन को, उस स्थिति को रूपांकन करना चाहते हैं।
हाँ, कई बार जो उनकी भाषा है बहुत चित्रमय लगती है, जैसे उनकी एक कविता है, लगता है कि उनका चित्रकार मन उसमें दिखाई देता है। आ, हमारी स्कूल में बच्चे भी उस कविता को पढ़ते हैं। प्रात नभ था बहुत नीला शंख जैसे, भोर का नभ राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। यहाँ देखिए एक तरह से शमशेर जैसे रंगों का भी उपयोग इस कविता में कर रहे हैं, तो ऐसा कई जगह दिखाई देता है। लेकिन रमन जी, मैं ये जानना चाहती हूँ कि शमशेर के अलावा हमारे यहाँ और भी ऐसे कवि हुए हैं जो चित्रकार भी हुए हैं, जैसे स्वयं महादेवी जी चित्रकार थी, उनकी एक पुस्तक में चित्र और कविताएँ दोनों हैं। क्या शमशेर ने भी अपनी कविताओं की पुस्तकों में चित्रों का उपयोग किया है कहीं?
शमशेर उस प्रकार के चित्रकार नहीं हैं जिस प्रकार के महादेवी वर्मा या जगदीश गुप्त या तेजी ग्रोवर। ये एक प्रोफेशनल, एक पेशेवर चित्रकार है और इसलिए शमशेर के चित्रों में उनकी कविता को ढूंढना बेकार होगा, बजाय यह ज़्यादा सही होगा कि शमशेर के चित्रों को उस दौर के जो दूसरे चित्रकार हैं उन चित्रकारों के समक्ष रखकर उनको देखा जाए।
यह ज़्यादा अच्छा होगा कि शमशेर को हम उस दौर के दूसरे चित्रकार हैं, उन चित्र आंदोलनों और चित्रकारों को सामने रखकर उन पर बात करें, न कि कविताओं के पर रखकर बात करें। अब जैसे कि देखिए, शमशेर ने बहुत सारे सुरियलिस्ट कविताएँ भी लिखी हैं और सुरियलिस्ट पेंटिंग भी बनाई है। अति यथार्थवाद भी एक कला आंदोलन रहा फ्रांस में, और वे एक प्रकार से अधिकांश सुरियलिस्ट जो पेंटर्स थे वो फ्राइड से प्रभावित थे, और फ्राइड के साइको एनालिसिस का सहारा लेते हुए उनका नारा यह था कि चेतन और अवचेतन के बीच को जो दीवार है उसको गिरा दें, और उस दीवार को गिराने से तात्पर्य उनका यह था कि चेतन जो कि बाहर में जैसा कोई भी व्यक्ति दिखलाई पड़ता है, उसके उस बाहर रूपाकार को पकड़ने के बजाय अच्छा यह होगा कि उसके आंतरिक लोक को, उसके अवचेतन को पकड़ें। अब ये देखिए, दंत पंक्तियाँ जो हैं वह गाल के बीचों बीच हैं, दिखाई पड़ रही हैं। जहाँ दांत होना चाहिए वहाँ ना होके ऊपर दिख रहा है। दूसरा आप देखिए, पिंजड़े में बंद तोता रानी, ये एक स्त्री का एक कह लीजिए कि इसको एक नारीवादी विमर्श के तौर पर भी पढ़ा जा सकता है। इसमें एक स्त्री का चित्र है और उसके सामने एक पिंजड़े में बंद तोते का चित्र है, लेकिन यह रियलिस्ट पेंटिंग नहीं है। एक सिंबॉलिकली एक कह लीजिए एक उस नारीवादी ड्रामे को पकड़ा गया है, जहाँ पर उस स्त्री की मनोभावना और उस पिंजड़े में बंद तोता राना, तोता रानी का जो चित्र है, उन दोनों में एक स्तर पर संवाद चल रहा है। जैसे दोनों की मनस्थितियाँ एक हैं, जैसे उसकी भी मनोदशा इस संसार में वैसे ही है जैसे पिंजड़े में बंद उस तोता रानी का, वो पालतू पक्षी है और उसको आज़ादी नहीं है। उसी प्रकार स्त्री का भी जीवन इस कह लीजिए जिसको पेट्रियार्की कहा गया है, पितृसत्ता में एक नारी की नियति को शमशेर ने इस सुरियल मुहावरे में पकड़ने की कोशिश की है। इसी प्रकार आप वे मुखांकन जिसको कहा गया face face mapping face mapping के भी एक अनोखे चित्रकार हैं। शमशेर ने ऐसे चित्र भी बनाए हैं जिसको आप व्यक्ति चित्र कह सकते हैं, मानव मुख चित्र, फिर कुछ जागरूक, कुछ जाने पहचाने व्यक्तियों के भी उन्होंने पोर्ट्रेट बनाए और कुछ सेल्फ पोर्ट्रेट बनाए। इसलिए उनके मुखांकन की तीन कोटियाँ हैं। जिस तरह साहित्य में तीन कोटियाँ हैं, उपन्यास, जीवनी और आत्मजीवनी की, जिसमें कि यथार्थ और कल्पना का एक मिश्रण दिखाई पड़ता है और उस मिश्रण के भिन्न अनुपात होते हैं, उसी प्रकार आप पाएँगे कि पोर्ट्रेचर और सेल्फ पोर्ट्रेट और एक सामान्य मानव मुख चित्र कह लीजिए, इन तीनों में भी यथार्थ और कल्पना का एक अलग मिश्रण दिखाई पड़ता है। अब इन चित्रों को देखिए, ये मानव मुख चित्र हैं जिसमें किसी खास व्यक्ति का चित्र नहीं बनाया गया है। इस, इसका शीर्षक है मैडम हेयर do. इसमें देखिए हेयर do को पकड़ा गया है, किस तरह से केश विन्यास जो स्त्री का है, उस केश विन्यास और स्त्री का मुखांकन, बस कुछ ही स्ट्रोक्स में शमशेर ने उस पूरी मनोदशा को पकड़ लिया है। इसी प्रकार यह चित्र देखिए, यह देखिए, ये कुछ साहित्यकारों के चित्र हैं, कुछ खास उनके ज़माने के इलाहाबाद के अधिकांश चित्र जो उन्होंने बनाए हैं, जिसमें भैरव प्रसाद गुप्त जो इलाहाबाद के एक बहुत ही केंद्रीय चरित्र हुआ करते थे और कहानी पत्रिका निकालने की वजह से नहीं बल्कि वहाँ की साहित्यिक दुनिया में इनकी एक अहमियत थी। नरेश मेहता जो शमशेर जी के गहरे मित्र भी रहे, रंजना अरगड़े, उपेंद्रनाथ यशक, ये सभी चित्र में आप देखिए कि शमशेर की टेक्निक ये है कि उस व्यक्ति का जो आंतरिक जीवन है उसको एकाग्र करें।
हाँ, मुखाकृतियों के माध्यम से उन्होंने व्यक्ति के आंतरिक जीवन को व्यक्त किया शमशेर ने।
जी।
ये शमशेर की खूबी रही है बहुत बड़ी।
हाँ हाँ।
और आपने शमशेर की पूरी कला यात्रा के बारे में हमें बताया और कि शमशेर किस किस तरह के चित्रकार रहे हैं और उन पर किन किन कलाओं का प्रभाव रहा है। उन्होंने खास तौर से रेखांकन ज़्यादा किया है। अच्छा, ये बताइए अंत में कि शमशेर की तो आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर रही है, उन्होंने अपने इस शौक को या चित्रकला को पोषित करने के लिए उनको बहुत संघर्षों का सामना करना पड़ा होगा। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई आदमी खराब आर्थिक स्थिति में भी चित्रकार रह सकता है शमशेर की तरह?
जो पहली बात आपने कही कि शमशेर के सेल्फ पोर्ट्रेट, उनके आत्मचित्र की संख्या 12-13 के आसपास है। आप देखिए कि शमशेर अपने को किस रूप में देखते हैं, और एक बहुत ही गौर करने लायक बात है कि शमशेर अपने को जिस रूप में देखते हैं वह अपने इमेज को चमकाना नहीं चाहते हैं। बहुत सारे लोग सेल्फ पोर्ट्रेट बनाते हुए अपने आत्मबिंब को प्रक्षेपित करते हैं, वो ऐसा दिखलाना चाहते हैं कि देखिए मुझमें क्या खूबियां हैं। शमशेर ऐसा नहीं करते। शमशेर अपनी निरीहता और अपनी गुमशुदगी को जैसे कि अभिव्यक्त करना चाहते हैं।
हाँ, वो तो वैसे ही
उस उस सभी ही पेंटिंग में आप देखिए कि सेल्फ पोर्ट्रेट में शमशेर किस रूप में सामने आते हैं। और एक बहुत बड़े कलाकार की पहचान है कि वो अपने माध्यम को अपने बिंबों का चमकाने का एक जरिया नहीं मानता, बल्कि वह अपने को समझना चाहता है। उसके लिए कला खुद को सेल्फ डिस्कवरी है, खुद का मंथन, आत्ममंथन, आत्मालोचन का माध्यम समझता है। और शमशेर के सेल्फ पोर्ट्रेट इस बात की गवाही देते हैं कि किस प्रकार एक बड़ा कलाकार अपने व्यक्तित्व के सहारे अपने आत्म की खोज करता है।
हाँ, शमशेर के चित्रों के माध्यम से हम शमशेर के व्यक्तित्व को समझ सकते हैं।
शमशेर ने बहुत सारे सेल्फ पोर्ट्रेट के साथ साथ जिसको स्टिल लाइफ कहा जाता है, निश्चल जीवन, उन्होंने भी बनाया है। अब ये देखिए इलाहाबाद के घर के जो स्टिल लाइफ है, उस स्टिल लाइफ के कई पक्ष उन्होंने सामने रखे और पश्चिम से ही यह कला उद्भूत हुआ, लेकिन शमशेर ने अपने ढंग से इसको बरता है। जहाँ पश्चिम के कलाकार अपनी भौगोलिक स्थितियों के अनुरूप लॉबस्टर और दूसरी चीज़ों को चित्रित करते थे, शमशेर के यहाँ आपको दिखाई पड़ता है कि दशहरी आम, प्याज, इन सब चीज़ों का चित्रण हुआ है।
हाँ हाँ जो जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, शमशेर की तो एक कविता ही है, खुश हूँ कि अकेला हूँ, बुजूज एक सुरा, सुराई के, बुजूज एक चटाई के, उस तरह का रेखांकन भी उन्होंने किया है।
और जी जी जी। उन्होंने लैंडस्केप भी बनाए हैं। अब ये देखिए कि ये जो है लैंडस्केप, इस लैंडस्केप को शमशेर ने उसके साधारणत्व को पकड़ने की कोशिश की है।
हाँ हाँ हाँ।
इसमें कोई उन्होंने बहुत ही गरिमापूर्ण और बहुत ही जिसको कहा गया कि महाकाव्यात्मक ऊंचाई नहीं दी है, लेकिन इसका सौंदर्य इसमें जीने वाले जीवन का सौंदर्य है। ये बाहरी शमशेर ने कुछ सिर्फ़ त्रिलोचन के काव्य संग्रह के उन्होंने बुक डिज़ाइन और बुक कवर भी बनाए हैं।
अच्छा अच्छा।
और बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि शमशेर ने ये देखिए त्रिलोचन के मुक्ति के स्वर, यह संग्रह कभी नहीं आया, लेकिन शमशेर के गहरे मित्र थे और उन्होंने त्रिलोचन को त्रिलोचन के काव्य संग्रह का बुक कवर डिज़ाइन किया।
चलिए ये हाँ ये बात पता नहीं थी। हम्म।
ये दो तरह के डिज़ाइन मिलते हैं, एक ये और दूसरा ये मुक्ति के स्वर।
अच्छा अच्छा। हाँ त्रिलोचन तो शमशेर के बहुत ही घनिष्ठ मित्र रहे हैं।
हाँ हाँ।
क्या आपने धरती का पद पढ़ा है? उन्होंने तो कविता भी लिखी है।
जी जी जी। तो ये देखिए वो कवर डिज़ाइन भी उन्होंने किया है।
हाँ नहीं नहीं बहुत बहुत धन्यवाद रमन जी, आपने चित्रकार शमशेर के बारे में हमारे दर्शकों को इतनी विस्तृत जानकारी दी और साथ ही यह भी बताया कि किस तरह शमशेर ने आर्थिक अभाव में रहते हुए भी अपनी चित्रकला को जीवित रखा। यदि व्यक्ति चाहे तो जहाँ चाह है वहाँ राह है, आर्थिक स्थितियाँ आड़े नहीं आती है। अगर मनुष्य सोच लें, हमारे बच्चे अगर सोच लें कि अपनी उस कला को आगे बढ़ाना है, तो शमशेर उनके लिए प्रेरणा के स्रोत हो सकते हैं। स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।